नमस्कार, मैं tarun verma और मैं एक क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि positive affirmations को बनाने का क्रिएटिव तरीका क्या होता है, कैसे हम किसी भी अपनी Negative Thought को कई सारी positive thoughts में कन्वर्ट कर सकते हैं और आप अपने किसी भी Negative Thought से कई सारे अलग-अलग विकल्पों में positive thoughts को जनरेट कर सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं। Positive thoughts को बनाना बिल्कुल मुश्किल नहीं है, positive thoughts को सोचना बेहद आसान काम है। अगर हमें एक बार सही तरीका आ जाए कि कैसे हम अपनी positive thoughts को पैदा कर सकते हैं, कैसे अपनी positive thoughts को जनरेट करके अपने माइंड को, अपनी फीलिंग्स को positive बना सकते हैं, तो हमारे लिए मेंटल हेल्थ की प्रॉब्लम्स को ओवरकम करना बेहद आसान हो जाता है। अक्सर हम यूट्यूब पर और कई जगहों पर positive affirmations के बारे में रीड करते हैं, सुनते हैं, देखते हैं, जो कि बहुत से लोगों के लिए काफी हेल्पफुल होती हैं। पर अक्सर ऐसा देखा जाता है कि ये सारी जो positive thoughts होती हैं ये कुछ हद तक लोगों को हेल्प करती है या थोड़े टाइम तक तो लोगों को हेल्प करती हैं, पर एक लिमिट के बाद एक हद से ज्यादा ये बिल्कुल हेल्प नहीं करती। ऐसे टाइम में जरूरी होता है कि हम नई positive thoughts खुद जनरेट करें, खुद पैदा करें, खुद हमारे पास वो तरीका हो, वो क्षमता हो कि हम positive सोच सकें। हमें उसके लिए किसी यूट्यूब के या किसी और ब्लॉग पोस्ट या किसी पर माध्यम पर हमें निर्भर ना रहना पड़े। हमारी जो Negative Thoughts होती हैं वही हमें positive thoughts बनाने में हेल्प कर सकती हैं। पिछली एक वीडियो में मैंने आपको बताया था कि कैसे positive affirmations या positive thoughts को पैदा करने का एक सीधा तरीका होता है कि Negative Thoughts को आइडेंटिफाई कर लिया जाए, Negative Thoughts को एक जगह लिख लिया जाए, फिर उनका एक positive काउंटर पार्ट क्रिएट किया जाए, मतलब उन्हीं को positive फॉर्म में कन्वर्ट किया जाए। इस वीडियो में मैं इसके और एक स्टेप आगे जाते हुए आपको बताऊंगा कि कैसे हम उन positive thoughts के और फर्दर ऑल्टरनेटिव बना सकते हैं। इसका कारण क्या होता है, ऐसा करने की क्यों जरूरत है। एक तो मैंने बताया अलग-अलग आपके पास positive thoughts होंगी, नई-नई positive thoughts आप खुद बनाओगे तो आप सेल्फ सफिशिएंट हो जाओगे, आत्मनिर्भर हो जाओगे। दूसरा एक कारण होता है कि कई बार ये positive thoughts कन्विंसिंग नहीं होती, विश्वसनीय नहीं होती, मतलब इतनी रिलायबल नहीं होती कि हम अलग-अलग सिचुएशंस में, अलग-अलग हालातों में, कंडीशंस में इनको यूज कर सकें, इनको अप्लाई कर सकें। मतलब कई बार ये positive thoughts हम बोलेंगे, सोचेंगे और हमें इररिलेवेंट लगेंगी, लगेगा कि ये प्रासंगिक नहीं है, इनकी कोई रिलायबिलिटी नहीं है, इन पर भरोसा करना बहुत मुश्किल है। तो ऐसी positive thoughts बनाना ज्यादा हेल्पफुल होता है जिन पर कन्विंस हुआ जा सके, जिन पर भरोसा किया जा सके। ऐसी positive thoughts जो कि कन्विंसिंग हो, रैशनल हो और इस हद तक लॉजिकल हो कि जिसको डिफाई ना किया जा सके, मतलब उन पर डाउट ना किया जा सके। हम ये ना कह सके कि ये positive thought हम सोच तो रहे हैं, दिमाग में ला तो रहे हैं, पर इसका कोई असर नहीं आ रहा, इसकी कोई बहुत गहरे में पकड़ या रीच बन नहीं पा रही।
कुछ पॉजिटिव थॉट्स तो हमारे गहरे में उतर जाती हैं, कुछ पॉजिटिव थॉट्स गहरे में नहीं उतर पाती। तो ऐसे में क्या किया जाए, कैसे इन पॉजिटिव थॉट्स को बनाया जाए, पैदा किया जाए, जिससे कि इनकी रीच, पकड़ बहुत मजबूत हो, बहुत गहरे में हो। तो ऐसे में हम कुछ एग्जिस्टेंशियल स्टेटमेंट्स या ऐसी कुछ वास्तविक प्रैक्टिकल रियलिस्टिक स्टेटमेंट्स अपने को बोलें या बोलना जरूरी है, जिसकी मदद से पॉजिटिव थॉट्स का इंपैक्ट स्ट्रांग हो और ये ज्यादा गहरे में पकड़ बनाए, ज्यादा कन्विंसिंग हो और हम पर ज्यादा बड़ा असर छोड़ें। ऐसी ही कुछ पॉजिटिव थॉट्स हम कैसे बना सकते हैं, क्या कर सकते हैं, इस बारे में मैं इस वीडियो में आगे आपको बताऊंगा। तो ये वीडियो पूरा देखें ताकि आपको सही तरह से ये जानकारी मिले कि कैसे खुद ही पॉजिटिव थॉट्स बनानी है, क्रिएटिव तरीके से बनानी है और ज्यादा कन्विंसिंग और ज्यादा रिलायबल थॉट्स बनानी है, जिससे कि उनका असर बहुत ही डीप और बहुत लॉन्ग लास्टिंग हो। अब आप अपनी स्क्रीन पर देखें, आपके सामने तीन कॉलम दिए गए हैं। पहला है नकारात्मक विचार का कॉलम, दूसरा है sakaratmak vichar का कॉलम और तीसरा है विश्वसनीय sakaratmak vichar का कॉलम। आमतौर पर आप देखेंगे कि YouTube पर या कई जगहों पर इस तरीके का एक Negative Thought बताया जाता है और उसका एक ऑल्टरनेटिव Positive Thought बता दिया जाता है, या कई जगहों पर तो Negative Thought बताया ही नहीं जाता, केवल पॉजिटिव थॉट्स बताए जाते हैं। जैसा कि आप ये देखेंगे सारे पॉजिटिव थॉट्स हैं, ये sakaratmak vichar हैं। अब इन सकारात्मक विचारों को सोचने से कई लोगों को तो बहुत हेल्प मिलती है, कई लोगों को काफी फायदा होता है। और जैसा मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया कि कैसे हम नेगेटिव से पॉजिटिव विचारों को कन्वर्ट कर सकते हैं, नेगेटिव से पॉजिटिव में तब्दीली करके अपने को बेटर फील करा सकते हैं। यहां हम ऐसे विचारों की बात करेंगे जो कि ज्यादा विश्वसनीय हो। मतलब ये पॉजिटिव थॉट्स बोलने से अगर आप पर असर नहीं आ रहा है तो ऐसे कुछ विचारों के ऑल्टरनेटिव बनाए जाएं जिससे कि हम ज्यादा विश्वसनीय तरीके से पॉजिटिव हो सकें, पॉजिटिव सोच सकें। तो यहां आपके सामने लेफ्ट में आपके नेगेटिव विचार दिए हैं, फिर पॉजिटिव विचार दिए हैं और फिर इनके कुछ प्रैक्टिकल और पॉसिबल ऑल्टरनेटिव्स दिए हैं जो कि ज्यादा रिलायबल और ज्यादा विश्वसनीय होंगे। अब देखें यहां पर पहला नेगेटिव विचार हम बात करते हैं, मैं एक बुरा व्यक्ति हूं। इसके लिए हम आमतौर पर क्या सोचेंगे, मैं एक अच्छा व्यक्ति हूं, ये पॉजिटिव एफर्मेशन आ गई। पर हमें क्या करना है, इस पॉजिटिव थॉट में आगे प्रीफिक्स में पहले ये स्टेटमेंट्स जोड़ देनी है और ये स्टेटमेंट्स जोड़कर हम इस विचार को, पॉजिटिव थॉट को और भी ज्यादा कन्विंसिंग और भी ज्यादा इफेक्टिव बना सकते हैं। कैसे? ये मेरा स्वभाव है कि मैं एक अच्छा व्यक्ति हूं, मुझे पूरा अधिकार है कि मैं एक अच्छा व्यक्ति बनूं, मैं इस योग्य हूँ कि मैं एक अच्छा व्यक्ति बनूं। मैं चुनाव करता हूँ कि मैं एक अच्छा व्यक्ति बनूं। मैं जन्म से ही एक अच्छा व्यक्ति हूँ। इस तरह से हमने क्या किया, हर अच्छा व्यक्ति बनने की ये जो थॉट है इसके शुरू में हमने ये कुछ स्टेटमेंट्स जोड़ दी और इन स्टेटमेंट से अब आप देखेंगे कि ये विचार, मैं एक अच्छा व्यक्ति हूँ का जो विचार है, ये ज्यादा कन्विंसिंग है। क्यों ऐसा है? आप देखेंगे जब हम कहते हैं यह मेरा स्वभाव है, इसका मतलब हुआ कि हम अच्छा होने को अपना स्वभाव, अपना नेचर मान के चल रहे हैं, क्योंकि हमें हमारे अनुभवों ने, हमारे समाज ने, हमारे आसपास के माहौल ने, हमारे लाइफ के फेलियर्स ने, हमारे लाइफ के बहुत सारे गलत और अच्छे अनुभवों ने हमारे को अपने को डाउट करना सिखा दिया है। हमारे दिमाग में कंडीशनिंग हो चुकी है कि हम अपने को बुरा मानने लगे हैं। इसीलिए हमें खुद को याद दिलाना जरूरी है कि ये तो मेरा स्वभाव है कि मैं एक अच्छा व्यक्ति हूँ, तो फिर मुझे डाउट क्यों करना, मैं क्यों कहना खुद को कि मैं एक बुरा व्यक्ति हूँ। तो खुद को यकीन दिलाने के लिए, खुद को बेटर तरह से अच्छा महसूस करने के लिए जरूरी है कि हम देखें कि कोई ऐसा विचार जो कि डाउटफुल ना हो। हम अगर यह सोचेंगे कि हमारा तो बेसिक नेचर ही है, स्वभाव ही है अच्छा होना, तो फिर उसको क्वेश्चन किस बात के लिए करना, क्वेश्चन कैसे किया जा सकता है जब हम सबका बेसिक नेचर ही अच्छा होना है। तो इसलिए यह बोलने से ज्यादा बड़ा इंपैक्ट आप अपने अंदर महसूस करेंगे जब खुद को कहेंगे कि यह तो मेरा स्वभाव है कि मैं एक अच्छा व्यक्ति हूँ। अब ये मेल जेंडर के हिसाब से बताए गए हैं, आप फीमेल जेंडर के हिसाब से इसको कन्वर्ट कर सकते हैं, कह सकते हैं कि मैं एक अच्छी व्यक्ति हूँ या यह मेरा स्वभाव है कि मैं एक अच्छी व्यक्ति हूँ। ऐसे आप करके इसको फीमेल जेंडर के हिसाब से बना सकते हैं। अब देखिए सेकंड विचार, मुझे पूरा अधिकार है कि मैं एक अच्छी व्यक्ति बनूं। मतलब हम किसी वजह से अपने को शायद बुरा मानने लगे हैं, अब हम चाहते हैं कि हम अच्छे बने। हमने कुछ ऐसे काम किए, कुछ ऐसी गलतियाँ की जिस वजह से हम बुरे बन गए। बहुत ज्यादा शराब पीते थे, बहुत गाली गलौज करते थे, गुस्सा होता था, तो अंदर एक विचार बैठ गया कि हम तो बुरे हैं। तो ऐसे में उस बुरी भावना को, ऐसे में इस विचार को कि मैं बुरा हूँ या बुरी हूँ, इसको बदलने के लिए हमारे को अच्छा बनने की जरूरत है। पर हमारे ऊपर भरोसा नहीं रहता खुद को, हम अपने ऊपर यकीन नहीं कर सकते, हमें विश्वास नहीं होता कि क्या हम अच्छे बन सकते हैं, क्योंकि शायद हमसे बुरा होना कंट्रोल नहीं हो पाता। तो इसलिए यहाँ पर यह सोचना जरूरी है कि मुझे पूरा अधिकार है कि मैं अच्छा व्यक्ति बनूं। भाई मैं एक ह्यूमन बीइंग हूँ, मैं एक इंसान हूँ, जैसे कि बाकी लोग भी मेरी ही तरह के इंसान हैं। तो जैसे उन्हें पूरा अधिकार है वो अच्छे बने, तो मुझे भी पूरा अधिकार है। इसलिए कोई कितना भी कहे कि मैं बुरा हूँ या लोग मेरे को बदनाम करें, किसी भी तरह से मेरे बारे में बुरी बातें फैलाएँ, बुरी बातें करें, पर मुझे फिर भी पूरा अधिकार है कि मैं अच्छा व्यक्ति बनूं।
नेक्स्ट, मैं इस योग्य हूं कि मैं एक अच्छा व्यक्ति बनूं। मतलब कि मैं इस लायक हूं, मैं डिजर्व करता हूं, मैं डिजर्विंग हूं। बाकी लोगों ने कितना भी मुझे बुरा कहा हो या मेरे हालातों ने मुझे कितना ही बुरा महसूस कराया हो, फिर भी मैं डिजर्व करता हूं कि मैं एक अच्छा व्यक्ति बनूं। मैं बुरा व्यक्ति बनकर नहीं रह सकता या नहीं रह सकती। मैं इस संसार में अच्छा बनने के लिए आई हूं, आया हूं और मैं अच्छा बनूंगा। मैं डिजर्व करता हूं, मेरे अंदर भी वो सारी क्षमता, सारी खूबियां हैं कि मैं एक अच्छा बन सकता हूं। नेक्स्ट, मैं चुनाव करता हूं कि मैं एक अच्छा व्यक्ति बनूं। I choose to be a good person. जब मैं ये सोचूंगा या सोचूंगी कि मुझे चुनाव करना है कि मुझे अच्छा बनना ही है, तो ही हम अच्छा बनने की तरफ आगे बढ़ेंगे। हमें अपने अंदर बदलाव लाने के लिए डिसीजन लेना पड़ता है। एक एक्शन ओरिएंटेड होने के लिए हमारे को पहले निर्णय लेना होता है, ठान लेना पड़ता है। तो ये विचार बेहद जरूरी होगा कि मैं चुनाव करता हूं कि मैं एक अच्छा व्यक्ति बनूं, क्योंकि जब तक मैं चुनाव नहीं करूंगा, जब तक मैं इसको चूज नहीं करूंगी या करूंगा, तब तक मैं अच्छा नहीं बन पाऊंगा या बन पाऊंगी। तो इसलिए मुझे चुनाव करना है, क्योंकि मेरे चॉइस, मेरे चुनाव पर ही मेरा अच्छा बनना निर्भर है। नेक्स्ट, मैं जन्म से ही अच्छा व्यक्ति हूं। ये सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम सब पैदा ही हुए हैं अच्छा बनने के लिए, अच्छा होने के लिए। एक बच्चा पैदा होता है वो बुरा बन के पैदा नहीं होता। एक बच्चा एक ब्लैंक स्लेट की तरह होता है, कोरे कागज की तरह होता है। उस पर हमारे जीवन के अनुभव, लोगों के द्वारा हमारे को दिए गए लेबल, हमारे व्यवहार, हमारे बर्ताव, हमारी सोच जो हमें दुनिया से मिली, हमारे बर्तावों की वजह से मिली, उसकी वजह से हमारे मन में ये थॉट बैठ गई कि हम बुरे हैं। जबकि जन्म से ही हर व्यक्ति अच्छा होने के लिए ही बना है और अच्छा होता है। ये विचार दिमाग में बिठाना जरूरी है। तो जब हम ये सारे विचार, पॉजिटिव विचार जब दिमाग में बिठाएंगे, तो ऐसे विचार ला रहे हैं जिनको क्वेश्चन नहीं किया जा सकता, जिनको डाउट नहीं किया जा सकता। एक इंसान होने के तौर पे, इंसान होने के नाते, ह्यूमन बीइंग के तौर पे हम इन सब अच्छे विचार को लाने के हकदार हैं, योग्य हैं, चुन सकते हैं, जन्म से ही ऐसे हैं और ये हमारा स्वभाव है, इसलिए इनको बदला नहीं जा सकता। जो अनक्वेश्चनेबल है, अनडाउटफुल है, बदला नहीं जा सकता। उस पर जितना ज्यादा यकीन करेंगे, जितना ज्यादा सोचेंगे, जितना ज्यादा उसको बोल बोल कर, कह कहकर खुद को सोचेंगे, उतना ज्यादा बड़ा इसका इंपैक्ट आएगा। क्योंकि हम जानते हैं कि अनुभव कैसा भी हुआ हो, हालात कैसे भी रहे हों, एक्सपीरियंसेस कैसे भी रहे हों, हम फिर भी अच्छे हैं, अच्छे बन सकते हैं और अच्छे बनने के लिए ही हमारा जन्म हुआ है, पैदा हुए हैं इसी तरह से, और ऐसे ही हमेशा रह सकते हैं। तो अपने एक्सपीरियंस से आइडेंटिफाई ना करना, अपने एक्सपीरियंस का शिकार ना बनना और अपने एक्सपीरियंसेस को फाइनल ना मान लेना, उनको किसी तरह से अपने बारे में एक फाइनल वर्डिक्ट ना मान लेना, ये जरूरी है। और तभी हम इन विचारों की मदद से अपने को बेटर और अच्छा महसूस करा सकते हैं। तो ये हमारे को शुरू में हर स्टेटमेंट के आगे जोड़ देना है, जो भी पॉजिटिव एफर्मेशन है। तो अगले एग्जाम्पल की तरफ चलते हैं। मैं किसी लायक नहीं हूं, मैं वर्थलेस हूं।
इसका Positive विचार क्या होगा? मैं लायक हूं, मैं वर्दी हूं, I am worthy. अब ये विचार आया, बहुत लोगों को काफी हेल्प करेगा, पर इसके इंपैक्ट को और मजबूत करने के लिए हम फिर कहेंगे, यह मेरा स्वभाव है कि मैं लायक हूं, मुझे पूरा अधिकार है कि मैं लायक बनूं, मैं इस योग्य हूं कि मैं लायक बनूं, मैं चुनाव करता हूं कि मैं लायक बनूं, मैं जन्म से ही लायक हूं। हो सकता है यह विचार सुन के आपको थोड़ा डाउट आए, आपको लगे कि नहीं ऐसा सच नहीं है, मैं जन्म से लायक नहीं हूं, मेरे अंदर बहुत कमियां हैं। पर ध्यान दीजिए, positive thoughts का मतलब होता है कि हम गिवन जो चीज दी हुई है, जो चीज प्रमाण पर निर्भर नहीं करती, एविडेंस पर डिपेंड नहीं करती, हम उसे ही positive thought बना सकते हैं। हमारे को बहुत ज्यादा कुछ ऐसे थॉट्स होते हैं जिनमें बहुत ज्यादा एविडेंस की जरूरत नहीं होती, बहुत ज्यादा हमारे को सबूत नहीं चाहिए। यहां मैं वही positive thoughts बता रहा हूं जिसके लिए हमें किसी सबूत की जरूरत नहीं है, कोई एविडेंस की जरूरत नहीं है कि आपने कुछ अच्छा किया तभी आप अपने को अच्छा मानेंगे, कुछ लायक काम किया तभी लायक मानेंगे। आपको मानना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा, हाँ मैं जन्म से ही लायक हूं, मैं लायक होने के लिए ही बना हूं। तभी आप अपने फ्यूचर में अच्छे स्टेप्स ले पाएंगे, अच्छे कदम उठा पाएंगे, तभी आप अपनी मदद कर पाएंगे। अगला Negative Thought, मैं महत्वपूर्ण नहीं हूं, I am unimportant, I am not important. इसका positive thought क्या होगा? मेरा महत्व है, I have importance. इसके इंपैक्ट को बढ़ाने के लिए हम क्या करेंगे? एग्जिस्टेंशियल स्टेटमेंट्स, स्वाभाविक स्टेटमेंट्स, प्रैक्टिकल, अनक्वेश्चनेबल स्टेटमेंट्स बोलेंगे। यह मेरा स्वभाव है कि मैं महत्वपूर्ण हूं, मुझे पूरा अधिकार है कि मैं महत्वपूर्ण बनूं, मैं इस योग्य हूं कि मैं महत्वपूर्ण बनूं, मैं चुनाव करता हूं कि मैं महत्वपूर्ण बनूं, मैं जन्म से ही महत्वपूर्ण हूं। इस तरह से सोचेंगे तो हम ज्यादा कन्विंसिंग तरीके से बिलीव कर पाएंगे। अब इन सब थॉट्स के फेवर में क्या-क्या आपके एक्सपीरियंसेस, क्या-क्या आपकी फीलिंग्स हैं, वो भी सोच सकते हैं। मैं जन्म से ही महत्वपूर्ण हूं, मतलब अपने बचपन को, अपने परिवार को जरा याद कीजिए और देखिए कि कितने इंपॉर्टेंट रहे हैं आप हमेशा। आप हमेशा अपनी फैमिली में, अपने आसपास के जो भी परिचित लोग हैं, क्लोज रिलेटिव्स हैं, उनके बीच हमेशा महत्वपूर्ण रहे हैं। तो इन सब थॉट्स को लेकर और ज्यादा फर्दर आप अपने एक्सपीरियंसेस को और अपने बारे में पास्ट को याद कर सकते हैं, इनको दिमाग में ला सकते हैं, इन विचारों पर मेडिटेट कर सकते हैं। मेडिटेट करना मतलब अपने पर्सनल एक्सपीरियंसेस और पर्सनल फीलिंग्स को एक्सप्लोर कीजिए कि कैसे इन थॉट्स के इंपैक्ट को बढ़ाया जा सकता है, कैसे इन थॉट्स पर और ज्यादा यकीन किया जा सकता है। ऐसे अपने लाइफ में एविडेंस ढूंढिए अगर मिल सकते हैं तो। नहीं मिलता कोई ऐसा एविडेंस, कोई दिक्कत नहीं है, जस्ट इन विचारों को सोचिए, इन विचारों को दोहराइए और इन विचारों पर मेडिटेट कीजिए, इनको सुनिए, देखिए, पढ़िए, जैसा आपको ठीक लगे आप खुद इनको रिकॉर्ड करके अपनी आवाज में बार-बार सुन भी सकते हैं। इसी तरह से कुछ और नेगेटिव विचार, जैसे मैं मूर्ख हूं, इसका Positive काउंटर पार्ट क्या होगा? मैं होशियार हूं।
अब इसको हम कैसे कन्वर्ट करेंगे? रिलायबल, विश्वसनीय, sakaratmak vichar में। यह मेरा स्वभाव है कि मैं होशियार हूं, मुझे पूरा अधिकार है कि मैं होशियार बनूं, मैं इस योग्य हूं कि मैं होशियार बनूं, मैं चुनाव करता हूं कि मैं होशियार बनूं, मैं जन्म से ही होशियार हूं। मानना है, देखना है, समझना है। जैसा खुद को बोलोगे, जैसा सोचोगे, जैसा मानोगे, वैसा ही होने लग जाएगा, वैसा ही आपका दिमाग, आपका सबकॉन्शियस, अनकॉन्शियस माइंड रिस्पॉन्स करने लगेगा जब आप अपनी कॉन्शियस माइंड में ये सारी थॉट्स लाएंगे। नेक्स्ट, मैं नाकाम हूं, इसका Positive Thought क्या होगा? मैं सफल हूं। इसको कैसे हम बढ़ा सकते हैं, इसके इंपैक्ट को? यह मेरा स्वभाव है कि मैं सफल हूं, मुझे पूरा अधिकार है कि मैं सफल बनूं, मैं इस योग्य हूं कि मैं सफल बनूं, मैं चुनाव करता हूं कि मैं सफल बनूं, मैं जन्म से ही सफल हूं। तो जब हम डिप्रेस्ड होते हैं, बहुत ज्यादा हमने नाकामी महसूस की होती है, ऐसा एक्सपीरियंस आता है जहां हमें किसी तरह का फेलियर एक्सपीरियंस हुआ हो, तो हम अक्सर अपने को बहुत ही नाकाम मानने लगते हैं। तो ऐसे में अपने को ये सारी पॉजिटिव थॉट्स याद दिला के, दोहरा के, इसको खुद को कह के हम बेटर फील कर सकते हैं, ताकि हम उस एक्सपीरियंस से खुद को आइडेंटिफाई ना करके अपने बेसिक एसेंस, बेसिक जो हमारा स्वभाव है, नैसर्गिक जो हमारा स्वभाव है, हम उस पर ज्यादा फोकस कर सकें और उसको बढ़ा सकें, अपने को बेटर फील करा सकें। नेक्स्ट, मैं बदसूरत हूं, मैं सुंदर हूं, हमें ऐसा पॉजिटिव सोचेंगे। इसके इंपैक्ट को बढ़ाने के लिए हम ये सारे पॉजिटिव थॉट सोच सकते हैं। इसी तरह से आपके सामने और भी मैं कुछ यहाँ Negative Thought रख रहा हूं, जैसे मैं अकेला हूं, इसका पॉजिटिव होगा मेरे पास सहारा है, और ऐसे हम इसके बारे में फिर से फर्दर सोच सकते हैं। मैं कमजोर हूं, इसका Positive Thought होगा मैं अपनी मदद कर सकता हूं, और इसको ऐसे हम पॉजिटिव में कन्वर्ट करेंगे ऑल्टरनेटिव्स में। लास्ट, मैं खतरे में हूं, ये एंग्जाइटी में बहुत कॉमनली थॉट आता है, तो इसको हम पॉजिटिव में कन्वर्ट करेंगे कि मैं सुरक्षित हूं, और ये सारा हम सुरक्षा को लेकर अपने मन में पॉजिटिव थॉट लाएंगे, जिससे कि हमारे को ना ही सिर्फ बेटर फील हो, हम उसको कन्विंसिंग तरह से बिलीव कर पाएं, क्योंकि ये अनक्वेश्चनेबल थॉट्स हैं, क्योंकि ये एग्जिस्टेंशियल है, मतलब हम सबका स्वभाव है, इनको सिर्फ इसकी फेस वैल्यू पर बिलीव किया जा सकता है। तो ये रहा एक बहुत ही सिंपल, बहुत ही इजी तरीका पॉजिटिव थॉट्स पैदा करने का और अलग-अलग तरह से पॉजिटिविटी को बढ़ाने का, जिसमें वो विचार दिमाग में लाए जा सकते हैं जिसको कि क्वेश्चन ना किया जा सके, जो हम सबका स्वभाव है। इस तरह से और अपनी पॉजिटिव थॉट्स बनाएं, Negative Thoughts को लिख लें, आइडेंटिफाई करें और उनको पॉजिटिव में कन्वर्ट करें। बड़े आसानी से कर सकते हैं। डेली पढ़ें, सुनें, देखें। जितना इनको पढ़ेंगे, जितना इस तरह से सोचेंगे, उतना ज्यादा गहरे में आप पॉजिटिव फील कर पाएंगे, उतना ज्यादा आप अपनी नेगेटिविटी को दूर कर पाएंगे। आप अपने बिलीफ्स को, अपनी जो भी कन्विंसिंग Negative Thoughts हैं उनको बदल के कन्विंसिंग पॉजिटिव थॉट्स में ज्यादा बेहतर तरीके से सोच पाएंगे। ऐसे ही हमारे अंदर बिलीफ्स का चेंज होता है, ऐसे ही हमारे अंदर sakaratmak vichar पैदा होते हैं, बनते हैं, ऐसे ही हमारे अंदर पॉजिटिविटी आती है।
जितनी बार दोहराएंगे, जितना ज्यादा खुद को ऐसा कहेंगे, सोचेंगे, उतने गहरे में सबकॉन्शियस माइंड में आपके थॉट्स उतर जाएंगी और आपके एक्शंस उस हिसाब से होने लगेंगे, आपकी फीलिंग्स में चेंज आएगा, आपको खुद को देखने का जो नजरिया है आपका वो बदलेगा और नेचुरली आपके अंदर जो Negative Thoughts थी वो सब हटने लगेंगी, धीरे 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 चली जाएंगी। ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करता हूं। धन्यवाद।